हेलो फ्रेंड्स, आज हम क्वेश्चन करने वाले हैं TGT 1999 के क्वेश्चंस जो भी आए थे उनसे, और उनको हम डिटेल एक्सप्लेन करेंगे। जो भी एक क्वेश्चन होगा उस क्वेश्चन से 10 क्वेश्चन हम खुद बनाएंगे और उसके आंसर देंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चंस की। सबसे पहला क्वेश्चन है, कौन सा कथन सत्य है? Which is true? Protochordates are marine forms. दूसरा है protochordates show asexual reproduction only. तीसरा है protochordates have spicules but no muscle cell. और चौथा है protochordates have well developed sensory organs. इन सब के बारे में पूछ रहा है। तो प्रोटोकॉर्डेटा के अगर हम मेन कहें तो ये क्या पूछ रहा है? प्रोटोकॉर्डेटा के बारे में। प्रोटोकॉर्डेटा वही हैं जिन्हें हम कहते हैं इनवर्टिब्रेट कॉर्डेट्स या फिर नॉन वर्टिब्रेट्स कहते हैं। ये पहले जीव जिनमें कि नोटोकार्ड, नर्व कार्ड और फेरिंजियल गिल स्लिट्स पाया जा रहा था। और इनके बारे में बात करें तो इनको दो भागों में बांटा गया, दो सबफाइलों में, यूरोकॉर्डेटा और सिफेलोकॉर्डेटा। यूरोकॉर्डेटा के अंदर आते हैं ट्यूनिकेट्स या सी स्क्वाट्स। इसी में आता है पायरोसोमा जो सबसे ज़्यादा लाइट को इमिट करता है। यह एक बायोल्यूमिनेसेंस है, जैसे हमारे जुगनू होते हैं ना बायोल्यूमिनेसेंस, ऐसे ही समुद्र में पाया जाता है यह प्रोटोकॉर्डेटा। जितने भी प्रोटोकॉर्डेटा हैं सबके सब समुद्र ही होते हैं। और जो सबसे ज़्यादा लाइट को इमिट करता है वह है पायरोसोमा। अच्छा, हर्डमाइनिया जो आता है किसके अंदर? यूरोकॉर्डेटा के अंदर, जिसको एसिडियन कहता है, कहते हैं। और इन सबको क्या कहते हैं? ट्यूनिकेट्स। क्यों? क्योंकि इनके बॉडी के ऊपर एक ट्यूनिकेट की कवर पाई जाती है। अच्छा, एक चीज़ और मैं आपको बताने वाली हूँ इसमें कि आप जानते हो जो इनमें डेवलपमेंट होता है वह डेवलपमेंट कैसा होता है? इनमें डेवलपमेंट कैसा होता है? आप मुझे जल्दी से बता दो कि इनके अंदर डेवलपमेंट कैसा होता है। रेट्रोग्रेसिव कैसा होता है? रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस पाई जाती है। मतलब कि नोटोकार्ड, नर्व कार्ड और गिल स्लिट्स ये सब के सब पाए जाते हैं जब ये लार्वल फेज में होते हैं। लेकिन जैसे ही ये एडल्ट में चेंज होता है हर्डमनिया, इसमें वह सब खत्म हो जाता है और ये एक जगह पे रुका रहता है। जबकि इसका जो लार्वल फेज है वह क्या होता है? मोटाइल होता है। अच्छा, अब आप मुझे बताओगे कि इसके लार्वा को क्या कहते हैं। ये आपको मैं बता चुकी हूँ, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि इसके लार्वा को क्या कहते हैं। तो इसके साथ ही यह कंप्लीट हुआ। अच्छा, इनमें एक चीज़ और, सोलेनोसाइट्स पाए जाते हैं। सोलेनोसाइट्स का वर्क क्या है ये आप मुझे बताओगे, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which part is called grinding machine of earthworms alimentary canal? यानी यह पूछ रहा है कि जो एलिमेंट्री कैनाल है केचुए में, उसमें ग्राइंडिंग मशीन किसे कहते हैं? तो इसे कहते हैं ग्राइंडिंग मशीन गिजार्ड को। किसे कहते हैं? गिजार्ड को। गिजार्ड कहाँ पर पाया जाता है? आठवां और नौवां जो खंड होता है, आठवां और नौवां खंड, उसमें गिजार्ड पाया जाता है। बकल कैविटी कहाँ पाई जाती है? सबसे पहले पाई जाती है बकल कैविटी और बकल कैविटी एक से पहले में दूसरे खंड में, पहले और दूसरे खंड में पाई जाती है और यह खंड विहीन होती है। मतलब पहला और दूसरा जो खंड हम कह रहे हैं वह मतलब वहाँ पे खंड नहीं पाए जाते, दोनों को मिला के बकल कैविटी होती है। अच्छा, इनकी जो बॉडी होती है, जो एलिमेंट्री कैनाल, वह कैसा होता है? ट्यूब इन द ट्यूब, या इसे कहें ट्यूब विद इन ट्यूब, इसी को tube with in tube plan कहते हैं। और इनकी जो सबसे पहले होता है फेरिंग्स, फेरिंग्स होता है दूसरे से चौथे खंड में। जो ओएसोफेगस होता है वह होता है पाँचवें से सातवें खंड में, और उसके बाद आठवें और नौवें खंड में होता है गिजार्ड, और दसवें से चौदहवें खंड में होता है स्टमक। अच्छा, यहाँ पर एक दिया है कैल्सीफेरस ग्लैंड। कैल्सीफेरस ग्लैंड कहाँ पाई जाती हैं? तो यह पाई जाती हैं यहीं स्टमक में। और इनका वर्क होता है जो भी एसिडिटी होती है ना सॉइल की, उस सॉइल की एसिडिटी, चूँकि यह सॉइल ही खा रहा है तो जो सॉइल की एसिडिटी होती है उसे ख़त्म करने का काम करती है कैल्सीफेरस ग्लैंड, ठीक है। अच्छा, इनके बारे में और जान जाओ, जो इंटेस्टाइनल सीका, ये तो छब्बीसवें खंड से निकल के और यह ऊपर की तरफ बढ़ता है। जैसे कि मान लो अगर इनका ये है ना, इनकी बॉडी का जो कैविटी है, जो एलिमेंट्री कैनाल है, उसमें यहाँ से मान लो ये 26 है तो 26 खंड से निकला, 26, 25, 24, 23, तो यहाँ से यह निकलता है इंटेस्टाइनल सीका और ऐसे आगे की ओर बढ़ता है, 23 खंड तक जाता है, 24 टू 23 खंड तक ऐसे आगे की ओर ये बढ़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ से 26 से निकल के यहाँ तक जाता है। अच्छा, इनकी बॉडी में एक चीज़ और पाई जाती है, मतलब बहुत सारी चीज़ें पाई जाती हैं, लेकिन हम बॉडी कैविटी की बात कर रहे हैं और हम बात कर रहे हैं एलिमेंट्री कैनाल की, तो यहाँ पर इनमें पाया जाता है टिफ्लोसोल। क्या पाया जाता है? टिफ्लोसोल पाया जाता है। यह क्या करता है, जो ढेर सारा जब ये लेता है, क्या जब सॉइल को लेता है तो एलिमेंट्री कैनाल जो है उसके एरिया को बढ़ाने का काम कौन करता है? टिफ्लोस्टोल करता है। एक चीज़ और बताऊंगी मैं आपको, यहाँ पर क्लोरेगोजेन सेल्स पाई जाती हैं जिनको येलो सेल कहा जाता है। क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि येलो सेल किस में पाया जाता है, तो एक क्लोरेगोजेन सेल होती है और यह पाई जाती है बॉडी कैविटी में, किसके? फेरेटिमा के बॉडी कैविटी में पाई जाती है क्लोरेगोजेन सेल। और यह काम करती है फूड को रिजर्व करने का, रिजर्व फूड मटेरियल को रखने का काम कौन करता है? क्लोरेगोजेन सेल या येलो सेल्स करती हैं, ठीक है। इसके साथ इनकी जो क्लोरेगोजेन सेल्स होती हैं वह हमारे लीवर के जैसी होती हैं, जैसे ह्यूमन की बॉडी में लीवर है ना, वैसे ही क्लोरेगोजेन सेल होती हैं इनकी बॉडी में। इनका काम क्या होता है? प्रोटीन को डी एमिनाइजेशन करना, मतलब प्रोटीन से फिर से अमीनो एसिड में चेंज कर देना, डी एमिनाइजेशन ऑफ प्रोटीन करती हैं। फिर साथ में यह फॉर्मेशन करती हैं यूरिन का, और उसके बाद जो आल्सो जो और एक्सक्रेटरी मटेरियल्स हैं ना उनको भी करती हैं। और ये सब कैसे करती हैं? जैसे हमारा लीवर काम करता है, ठीक। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं।
Blastopore give rise to, blastopore से किसका निर्माण होता है? Mouth, kidney, excretory pore, reproductive pore. अब यहाँ पर देखो थोड़ी सी कंफ्यूजन इस वजह से है क्योंकि ब्लास्टोपोर से अगर हम प्रोटोस्टोम्स की बात करें, या दो तरह के जीव होते हैं, एक ड्यूटेरोस्टोम दूसरे प्रोटोस्टोम, यानी जितने इनवर्टिब्रेट्स हैं, जो इनवर्टिब्रेट्स हैं वो प्रोटोस्टोम है। प्रोटोस्टोम का मतलब क्या है कि पहले माउथ का निर्माण हो रहा है, जबकि जो इकाइनोडर्माटा है और इकाइनोडर्माटा से आगे के कार्डाटा के जितने भी जीव हैं वे सभी क्या हैं, ड्यूटेरोस्टोम हैं, यानी उनमें ब्लास्टोपोर से एक्सक्रेटरी पोर का निर्माण हो रहा है। तो यहाँ पर इसने ये नहीं कहा है कि किस में होता है, तो मोस्टली अगर हम बात करें तो एक्सक्रेटरी पोर का ही निर्माण होता है। अगर हम बड़े जीवों की बात करें तो ब्लास्टोपोर से किसका निर्माण होता है, एक्सक्रेटरी पोर का निर्माण होता है। थोड़ा सा कंफ्यूजन है इसमें, क्योंकि अगर हम प्रोटो, अगर इसमें प्रोटोस्टोम दिया होता कि प्रोटोस्टोम में ब्लास्टोपोर से क्या बनता है, तो वहां पर इसे ब्लास्टोपोर से किसका निर्माण होता, माउथ का होता। लेकिन अगला क्वेश्चन देखते हैं, the blood pigment of earthworm, जो ब्लड पिगमेंट होता है अर्थवर्म का वह क्या होता है? तो इसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है। अच्छा, इनमें जो ब्लड होता है वह किस तरह का, ब्लड वैस्कुलर सिस्टम जो होता है वह close type plus blood vascular system होता है। इसमें हीमोग्लोबिन पाया जाता है और इनका जो ब्लड वैस्कुलर सिस्टम है वह तेरह खंडों में बंटा है। कितने खंडों में? तेरह खंडों में बंटा है। अच्छा, इसमें एक चीज़ और बताऊं तो कि लेटरल हार्ट जो इनमें पाया जाता है, लेटरल हार्ट वह पाया जाता है सातवें और नौवें खंड में। किसमें पाया जाता है? सातवें और नौवें खंड में। इसमें लिम्फ नोड भी पाई जाती है। क्या पाई जाती है? लिम्फ नोड या लिम्फ ग्लैंड जिसे कहें, लिम्फ ग्लैंड पाई जाती है। और वहाँ जो फैगोसाइटिक सेल्स होती है ना, फैगोसाइटिक सेल्स, उनका निर्माण होता है लिम्फ ग्लैंड में। ठीक है, उसके बाद यही इतना ही इसके बारे में जानना है हमें अर्थवर्म के बारे में। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है which is not a poisonous snake, कौन सा इसमें पॉइजनस स्नैक नहीं है? तो यहाँ पर देखिए, देखिए दिया हुआ है बंग्रॉस, कोबरा, पाइटस और वाइपर। जो यहाँ पर टाइस दिया है यह धामिन, जो धामिन होती है वह क्या होती है, बिल्कुल भी जहरीली नहीं होती है, बाकी तीनों ही जहरीले होते हैं। अब यहाँ पर एक बात बताएं, चौथा जो ऑप्शन है वाइपर, यह ज़्यादा पूछा जाता है। वाइपर की खास बात क्या है, इसमें प्रोटियोलाइसिन पाया जाता है। इसका जो जहर होता है, जो इसका वेनम होता है, जो जहर पॉइजन होता है, उसमें क्या पाया जाता है, प्रोटियोलाइसिन। तो यह प्रोटीन की लाइसिस कर देता है। क्या होता है, प्रोटीन की लिसिस करता है, मतलब उसको प्रोटीन को नष्ट करता है, और इसे क्या कहते हैं, प्रोटियोलाइसिन कहते हैं। जो सांप होते हैं वो दो तरह के वेनम उनमें पाए जाते हैं, मतलब उनमें जो जहर है, जो पॉइजन है, वो दो तरह का होता है। ये एक तो होता है हीमोटॉक्सिक होता है मतलब, और दूसरा कौन सा होता है, न्यूरोटॉक्सिन्स होते हैं। तो जो हीमोटॉक्सिन्स होते हैं वे असर कहाँ पे करेंगे, ब्लड पे। जो न्यूरोटॉक्सिन्स हैं वे कहाँ पे असर करेंगे, न्यूरॉन्स पे।
अच्छा, जो न्यूरोटॉक्सिक होते हैं, जो न्यूरोटॉक्सिन्स जो पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं कोबरे में और करैत में। जो कोबरा है ना, ये कोबरा, कोबरा न्यूरोटॉक्सिक होता है, जबकि जो करैत है वह भी कैसा होगा, ये दोनों आप ऊपर के दो दोनों हैं करैत और कोबरा, इन दोनों में कैसे होते हैं, न्यूरोटॉक्सिन्स पाए जाते हैं। जबकि जो वाइपर है इसमें क्या पाया जाता है, हीमोटॉक्सिन्स पाए जाते हैं। जो आ, इसकी बात करें अगर वाइपर, सिर्फ वाइपर सबसे ज़्यादा जहरीला भी यहाँ पर है, या इन सब में सबसे ज़्यादा जहरीला वाइपर ही है। और इसके बारे में अगर हम एंटीवीनोम की बात करें तो एंटीवीनोम कहाँ से बनाया जाता है, घोड़े से बनाया जाता है। कहाँ पे एंटीवीनोम बनाया जाता है, घोड़े से बनाया जाता है। और कैसे बनाएंगे इसको, बार बार ना बचपन से ही घोड़े को जहर दिया जाता है, थोड़ा थोड़ा करके उनकी बाइट कराई जाती है घोड़े को, और इस तरह से बाद में उससे मिल जाता है। वह उसमें इतना ज़्यादा जहर हो जाता है, जैसे पहले के सुना होगा नाग कन्याएँ बनाई जाती थी, बचपन से उनको जहर पॉइजन दिया जाता था, तो बाद में ऐसा होता था कि उस जहर का उन पर असर ही नहीं होता था, उनके ब्लड में उसके एंटी वीनोम वो हो जाता था, ठीक है। अच्छा, भारत में एक और बताऊं, भारत में जो एंटी वीनोम की जगह है जहाँ पे एंटी वीनोम बनते हैं, यह बनते हैं हैकिंसन इंस्टीट्यूट में, ठीक है। हैकिंसन इंस्टीट्यूट मुंबई में है। इससे जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन आया था, इसलिए मैं आपको बता दूं कि हैकिंसन इंस्टीट्यूट जो है मुंबई में है और यहाँ पर एंटी वीनोम फॉर्म किया जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। Which of these bioluminescent, इसमें से बायोल्यूमिनेसेंट कौन है, कौन है जो कि प्रकाश उत्पन्न करता है। तो देखो अभी हमने एक बात की थी, देखो हर फाइलम में ऐसा नहीं है कि बायोल्यूमिनेसेंस पाए जाते हों, लेकिन काफ़ी ऐसे फाइलम हैं जिनमें कि बायोल्यूमिनेसेंट पाए जाते हैं। जैसे कि अभी हमने पायरोसोमा की बात की थी, जो कि क्या है, एक यूरोकार्डाटा है और वह समुद्र में सबसे ज़्यादा लाइट इमिट करता है। इसी तरह से यहाँ पर पूछा जा रहा है कि कौन बायोल्यूमिनेसेंट है। तो जो कटल फिश है ना, कटल फिश, जो इसको कटल फिश को क्या कहते हैं, सीपिया कहते हैं। क्या कहते हैं, सीपिया कहते हैं। और यह लाइट इमिट करती है। और जब हम बात कर रहे हैं सीपिया की, तो आपको याद आ गया होगा अब तक कि सीपिया किससे बिलोंग करती है, मोलस्का से। और कौन सी क्लास है इसकी, सिफेलोपोडा। क्या है, सिफेलोपोडा। सिफेलोपोडा का मतलब सिर पर पैर होते हैं, ठीक है, सिर पर पैर होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, सिफेलोपोडा। और इसी में आता है ऑक्टोपस, ऑक्टोपस भी इसी से बिलोंग करता है। आप मुझे बताओ कि इंक ग्लैंड किस में पाई जाती है, इंक ग्लैंड किस में पाई जाती है, कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताना आप लोग। Ascorbic acid is, ascorbic acid किसे कहते हैं, तो किसे कहते हैं, विटामिन सी को कहते हैं, एस्कॉर्बिक एसिड कहते हैं। अब बात कर रहे हैं हम विटामिन की, तो विटामिन की खोज किसने की थी, ल्यूनिन ने। किसने की थी, ल्यूनिन ने। विटामिन का नाम किसने दिया था, फंक ने। किसने नाम दिया था, फंक ने। और मोस्टली अब तक देखो तीस विटामिन खोजे जा चुके हैं, लेकिन जो मोस्ट विटामिन है जो हम जानते हैं सबसे ज़्यादा जिनकी यूज होता है, जिनकी ज़रूरत पड़ती है, उनको दो भागों में बांटा गया है, एक फैट सॉल्यूबल और दूसरा वाटर सॉल्यूबल। फैट सॉल्यूबल में आते हैं ए डी ई के, या इन्हें हम कह सकते हैं कीड़ा, के ई डी ए कीड़ा, और वाटर सॉल्यूबल में आते हैं बी और सी। अगर हम बात करें विटामिन ए की तो इसे क्या कहते हैं? रेटिनॉल। क्या कहते हैं? रेटिनॉल। इसकी खोज किसने की थी? कॉलम और डेविस ने की थी। किसने की थी? कॉलम और डेविस ने की थी। उसके बाद आता है विटामिन डी। विटामिन डी को क्या कहते हैं? कैल्सीफेरॉल। क्या कहते हैं? कैल्सीफेरॉल कहते हैं। और इनकी वजह से जो डिजीज होता है उससे क्या कहते हैं? रिकेट्स। विटामिन डी की वजह से कौन सी डिजीज होती है? रिकेट्सिया। और अगर इसमें होता क्या है, वीक बोन्स हो जाती हैं, सॉरी बोन्स जो होती हैं वो वीक हो जाती हैं। और क्या होता है, बी जो मतलब जो हड्डियों का बनना है वह कम हो जाता है। और इसके साथ ही एक और डिजीज होती है एस्टोमोमैलेशिया। क्या होती है? ओस्ट ओस्टोमोमैलेशिया डिजीज इसकी वजह से होती है। उसके बाद आता है विटामिन ई। विटामिन ई को कहते हैं टोकोफेरॉल। क्या कहते हैं? टोकोफेरॉल। विटामिन ई को क्या कहते हैं? टोकोफेरॉल। और इसकी वजह से जो डिजीज होती है उसको क्या कहते हैं? Muscular atrophy. Vitamin K, vitamin K को क्या कहते हैं? मेनेंडियोन। क्या कहते हैं? मेनेंडियोन। और अगर इसकी कमी हो जाए तो क्या होता है? बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग होने लगती है, ब्लड क्लॉट नहीं हो पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which is filter feeder bird. यहाँ बर्ड है बी आई आर डी, तो which is a filter feeder bird, इसमें से कौन सा ऐसा है जो फिल्टर फीडर, फिल्टर फीडर का मतलब क्या होता है? जो हर चीज़ को नहीं खाता, उसे कुछ स्पेशल थिंग्स चाहिए होती हैं खाने के लिए। तो इसमें जो अगर कीवी, ऑस्ट्रिच और पिजन की बात करें तो ये तो सारे कीड़े मकोड़े जो भी मिल जाए खा लेते हैं। लेकिन अगर डक की बात करें तो यह एक फिल्टर फीडर है, यह सिर्फ पानी से उन्हीं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स को ही लेके खाता है। बहुत छोटे छोटे जो जीव होते हैं उनको खाता है पानी से लेके, सबको नहीं खाता, बड़े जीवों को, मतलब थोड़े बड़े जो जीव हैं उनको यह खाने का काम नहीं करता है। In a region of population of various species is small, which of the following will be strongest? यहाँ पर पूछ रहा है यदि किसी क्षेत्र में विभिन्न जातियों की आबादी कम हो तो निम्न में से किसकी तीव्रता अधिक होगी। अब यहाँ कह रहा है विभिन्न जातियों की, ऐसा नहीं कह रहा है किसी एक जाति की। किसी एक जाति की होती तो हो सकता था उसमें नेचुरल सिलेक्शन की बात हो या फिर हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन की वजह से कोई दूसरा बन रहा हो। लेकिन यहाँ ये बात कर रहा है कि किसी मतलब विभिन्न जातियों की आबादी कम हो रही है तो वो क्या होगा। तो देखो जो मेंडल ने कहा था, अब हम थोड़ी सी बात करते हैं मेंडल की। मेंडल ने क्या कहा था कि अगर एक पी से एफ वन जनरेशन में मान लो अगर कोई भी इंसान है, अगर उसके चार बच्चे होते हैं, ठीक है, चार बच्चे होंगे तो क्या होगा, एक में प्योर प्योर पापा के गुण, एक में प्योर प्योर मम्मी के गुण, और दो ऐसे होंगे जिनमें दोनों के गुण होंगे। ऐसा है ना कि एक में पापा के प्योर प्योर, मम्मी के प्योर प्योर, और एक दो में दोनों के गुण होंगे, ठीक है। तो अगर ये चार बच्चे हुए तो ऐसा होगा, अगर मान लो एक ही बच्चा हो तो, एक ही बच्चा होगा तो क्या होगा, किसी एक का ही तो गुण आएगा ना। अब ऐसा भी नहीं होता है कि सारे सारे गुण आ जाएं किसी में, सभी गुण तो आते नहीं हैं, या स्वतंत्र हैं। स्वतंत्र अभ्यूहन का नियम दिया था ना उन्होंने कि जीन्स क्या है, स्वतंत्र हैं, जिसमें जितना मन करेगा जाएंगे, नहीं मन करेगा नहीं जाएंगे, आपस में बिल्कुल स्वतंत्र हैं। तो इसको क्या कहते हैं, जेनेटिक ड्रिफ्ट कहते हैं। अब एक ही गुण हो सकता है बहुत ज़्यादा हो गया हो, अब कुछ ऐसा होता है ना, मम्मी के ही गुण सबसे ज़्यादा दिख रहे हो, मम्मी के ही गुण दिख रहे हो, पापा के तो गुण दिख ही नहीं रहे हो बच्चे में, या फिर ऐसा होता है दोनों के ही गुण आ गए हो, पहला जो बच्चा हुआ उसके बाद तो अभी दूसरा बेबी है नहीं, तो एक ही बच्चा है और उसमें एक ही गुण आया, तो अब जब उसकी अगली पीढ़ी आएगी तो इसमें जो गुण ज़्यादा हैं वही वाले गुण तो आगे बढ़ेंगे ना, बाकी जो तीन गुण थे वे तो ख़त्म, ठीक है। तो इसी को कहते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट। समझ में आ गया? किसी खास जो गुण के, जो कुछ खास गुण के जो एलील्स जीन्स होते हैं वही आगे बढ़ रहे हों, जब बाकी आगे न बढ़ रहे हैं तो उसको कहते हैं जेनेटिक ड्रिफ्ट, ठीक है। तो जितनी कम आबादी होती जाएगी उतनी ही जेनेटिक ड्रिफ्ट बढ़ती जाएगी। आगे बढ़े, समझ में आ गया ना ये सब? Paragastric cavity is another name for, paragastric cavity किसे कहते हैं? तो यहाँ पर देखो जो पैरागैस्ट्रिक कैविटी है वह किसे कहते हैं, स्पंजोसिल को कहते हैं। और किस में पाई जाती है, स्पंज में पाई जाती है। यह देखो कैसी गुहा होती है, मतलब कैसी कैविटी होती है, सिर्फ दो ही तो लेयर होती हैं स्पंज में, ठीक। कितनी लेयर होती है, सिर्फ दो लेयर होती हैं, एक बाहर वाली और एक अंदर वाली। हम इसके बारे में नाम वाम कुछ नहीं बताएंगे क्योंकि सबसे इजी वर्ड है यार, ये सब सबसे इजी थे। तो इसको क्या कहेंगे, पैरागैस्ट्रिक कैविटी कहेंगे। अब जो बाहर वाली लेयर है वह कौन सी, जो बाहर है वो क्या है, पिनेकोडर्म है। अंदर जो है वो क्या है, कोइनोडर्म है। और बीच में जो जगह है, थोड़ी सी जो जगह है वो कौन सी है, मीजनग्लिया है। क्या है, मीजनग्लिया है। अभी मीजोडर्म का तो डेवलपमेंट हुआ नहीं है, तो बीच वाली कौन सी है, मीजनग्लिया है। और बाहर आ, क्या है, पिनेकोडर्म, अंदर कोइनोडर्म है, ऊपर ऑस्कुलम होगा, यहाँ पर ढेर सारे ऑस्टिया होंगे। अब यहाँ पर एक चीज़ बताओ कि इसमें इसका नाम किसने दिया था, किसने खोजा था इनको, किसने खोजा था, आप मुझे जल्दी से बताओ। जॉन एलिस ने। पोरीफेरा को किसने खोजा था, जॉन एलिस ने खोजा था। जो स्पंजोसिल पाई जाती है इसमें, उसमें क्या होता है, फ्लैजिलेटेड कोइनोसाइट्स होते हैं यहाँ पर कोइनोडर्म में, ठीक है। यहाँ पर खुलते हैं फ्लैजिलेटेड कोइनोसाइट्स, ठीक। और कहाँ पे खुल रहे हैं, ये पैरा कैविटी है, पैरागैस्ट्रिक कैविटी में खुल रहे हैं, ठीक है। और इसके साथ कुछ चीज़ और, जो कैनाल सिस्टम पाया जाता है वह कितने प्रकार का होता है, इसमें कैनाल सिस्टम कौन का होता है, कौन सा कैनाल सिस्टम पाया जाता है इसमें, एस्केनॉइड, साइकेनॉइड और ल्यूकोनॉइड होता है। कौन सा होता है? एस्केनॉइड, साइकेनॉइड और ल्यूकोनॉइड। टाइप कैनाल सिस्टम वह किसमें पाया जाता है? जल्दी से बता दो तो मुझे। यह लार्वा स्टेज में पाया जाता है। रेगान किसमें पाया जाता है? लार्वा स्टेज में पाया जाता है। अच्छा, सबसे इजी जो कैनाल सिस्टम है, जब सबसे सिंपल कैनाल सिस्टम है वह कौन सा है? कौन सा है वह? एस्केनॉइड है। सबसे सिंपल कौन सा है? एस्केनॉइड है। और सबसे जो टफ है वो कौन सा है? ल्यूकेनॉइड है। और साइकॉन में कौन सा पाया जाता है? साइकेनॉइड। ल्यूक और जो ल्यूकोसोलिनिया उसमें कौन सा पाया जाता है? एस्केनॉइड पाया जाता है। और फिर ल्यूकेनॉइड किस में पाया जाता है? किस में पाया जाता है ल्यूकेनॉइड? ये आप मुझे बताओगे, ठीक है।